इंग्लिश में डाउट दोस्तों, तो ज्वाइन कीजिए मुझे। मेरा नाम है यश, मैं रिपेयर करूंगा आपके इंग्लिश के डाउट्स हिंदी में। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल english workshop में। तो english workshop में आज करते हैं Subject Complement और Linking Verb। तो शुरू करते हैं आज का सफर। तो सबसे पहले आपके लिए एक exercise. इन सभी सेंटेंसेस में ये जो रेड में जो वर्ड्स हैं, लाल वर्ड्स हैं, इनको बताना है ये Object है या Subject Complement है। तो यहाँ पॉज कर कर इन शब्दों को देख सकते हैं, बाकी हम आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं वर्ब का फंक्शन। तो वर्ब का क्या फंक्शन होता है? देखिए, रितु प्लेस चेस, इस सेंटेंस में रितु एक ऐसा शब्द है जिसके बारे में बात कर रहे हैं। तो जिसके बारे में बात करते हैं उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं। और प्लेज ऐसा शब्द है जो रितु का एक्शन बता रहा है। एक्शन हिंदी में क्रिया। तो जो शब्द सब्जेक्ट का एक्शन बताए उसे हम वर्ब कहते हैं। और रितु इज अ डॉक्टर, इसमें भी रितु सब्जेक्ट हो जाएगा। और इज ऐसा शब्द है जो रितु का होना बता रहा है, बीइंग बता रहा है, उसका होना क्या है वो। तो जो शब्द सब्जेक्ट का होना बताए उसे भी हम वर्ब कहते हैं। और रितु हैज अ कार, इस सेंटेंस में भी रितु आपका सब्जेक्ट है। और हैज ऐसा शब्द है जो रितु के पास क्या है, उसके अधिकार में क्या है, यानी उसका पोजेशन। तो जो शब्द सब्जेक्ट का पोजेशन बताए उसे भी हम वर्ब कहते हैं। तो कुल मिलाकर वर्ब किसे कहते हैं? वो शब्द जो सब्जेक्ट का एक्शन, बीइंग और पोजेशन बताए। आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब जानते हैं Object ऑफ वर्ब। वर्ब का Object क्या होता है। तो पहले सेंटेंस में देखिए, चेस Object मान लेते हैं इसे, डॉक्टर इसे भी Object मान लेते हैं, और कार इसे भी हम Object मान लेते हैं। अब प्लेज, इज और हैज, ये तीनों जो वर्ब्स हैं, हम एक काम करेंगे, इन तीनों वर्ब्स को इस बराबर के निशान से रिप्लेस करेंगे, यानी इन बराबर के निशान को इन वर्ब्स की जगह लगाएंगे। तो देखो क्या होता है। सबसे पहले सेंटेंस में रितु और चेस ये दोनों एक ही चीजें हैं या अलग-अलग हैं? तो अलग हैं, तो इसको इक्वल का निशान रिप्लेस नहीं कर सकता। और दूसरे सेंटेंस में देखिए, रितु और डॉक्टर दोनों एक ही हैं या अलग-अलग हैं? तो ये एक ही हैं, इनको आपको इक्वल का निशान रिप्लेस कर सकता है। और रितु और कार ये भी दोनों अलग हैं तो इनको भी रिप्लेस नहीं कर सकता। तो एक्शन और पोजेशन दो वर्ब्स ऐसी होती हैं जिनको बराबर का निशान रिप्लेस नहीं कर सकता, यानी उनके स्थान पर बराबर का निशान नहीं आ सकता। लेकिन होना बताने वाली वर्ब की जगह पर हम इक्वल का निशान लगा सकते हैं। तो सिर्फ बीइंग, होना बताने वाली वर्ब ऐसी होती है जो जिसके स्थान पर हम इक्वल का निशान लगा सकते हैं। तो इसका मतलब जो डॉक्टर है वो Object नहीं होगा, क्योंकि सब्जेक्ट और Object दोनों अलग होने चाहिए, टारगेट अलग होना चाहिए। इसमें सब्जेक्ट और डॉक्टर दोनों एक ही हैं, फिर ये क्या है? तो इसी को समझते हैं, आगे बढ़ते हैं। Subject Complement देखते हैं इसे क्या है। रितु फोन्ड अ डॉक्टर एक सेंटेंस है। एक और लेते हैं, रितु बिकेम अ डॉक्टर। तो दोनों में रितु सब्जेक्ट हो गया, फोन्ड और बिकेम दोनों में वर्ब्स हो गई, डॉक्टर दोनों में हम मान लेते हैं Object हो गए। तो पहले वाले सेंटेंस में रितु और डॉक्टर, रितु ने डॉक्टर को फोन किया, तो रितु और डॉक्टर दोनों एक ही व्यक्ति हैं या अलग-अलग व्यक्ति हैं? तो दोनों अलग होंगे, तो इसका मतलब यहां बराबर निशान नहीं आ सकता। रितु और डॉक्टर दोनों अलग हैं। लेकिन दूसरे सेंटेंस में देखिए, जो रितु है वो ही डॉक्टर है, ये दोनों एक ही व्यक्ति हैं। इसका मतलब बिकेम की जगह पर हम इसका निशान लगा सकते हैं, बराबर का निशान लगा सकते हैं। तो अब जो डॉक्टर है इसे हम Object नहीं कहेंगे, तो इसे हम कहेंगे Subject Complement, यानी हिंदी में कहेंगे कर्ता पूरक। कर्ता पूरक का अर्थ बनेगा कर्ता को पूरा बनाने वाला। कंप्लीटमेंट से बना है कॉम्प्लीमेंट, यानी कंप्लीट करे, जो शब्द सब्जेक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दे, उसको डिस्क्राइब करे। तो नीचे वाले सेंटेंस में हम क्या देखते हैं, रितु और डॉक्टर दोनों एक ही व्यक्ति हैं, तो डॉक्टर को हम Object नहीं कहेंगे, Subject Complement कहेंगे। और जो फोन्ड है ये एक्शन जो वर्ब है, और बिकेम जो आपकी ये वर्ब होना बताने वाली वर्ब है, तो होना बताने वाली वर्ब जो होती है इसके स्थान पर ही हम बराबर निशान लगा सकते हैं, और इसी के बाद कर्ता पूरक यानी Subject Complement आ सकता है। अब Subject Complement के बारे में कुछ और बातें, तो देखिए, Ritu became, Ritu became, Ritu became, तीन अलग-अलग सेंटेंस है। तो रितु तीनों में सब्जेक्ट है, बिकेम तीनों में वर्ब है। तो रितु बिकेम ए डॉक्टर, सबसे पहला जो डॉक्टर है ये Subject Complement है, तो ये देखा जाए तो क्या है, ये नाउन है। और रितु बिकेम शी, रितु वह बन गई, तो शी ये भी Subject Complement है, और ये क्या हो गया, प्रोनाउन हो गया। और रितु बिकेम ब्रेव, तो ब्रेव भी आपका Subject Complement है, तो Subject Complement क्या बन गया, ये एडजेक्टिव हो गया। तो इसका मतलब Subject Complement जो शब्द हमें मिलेगा, या तो नाउन मिलेगा या प्रोनाउन मिलेगा या एडजेक्टिव मिलेगा। और सब्जेक्ट और वर्ब के बाद आने वाला शब्द, ये दोनों एक ही व्यक्ति होते हैं। तो जो एक ही व्यक्ति होता है Subject Complement, हमें नाउन, प्रोनाउन या एडजेक्टिव ही मिलता है। तो आगे बढ़ते हैं, जानते हैं Linking Verb किसे कहते हैं। देखिए, रितु बिकेम ए डॉक्टर, इस सेंटेंस में रितु सब्जेक्ट है, बिकेम वर्ब है और डॉक्टर आपका Subject Complement. और रितु और डॉक्टर दोनों एक ही व्यक्ति हैं, तो इसका मतलब बिकेम को हम इक्वल के निशान से रिप्लेस कर सकते हैं। तो बिकेम क्या कर रहा है, ये रितु को डॉक्टर से जोड़ रहा है, लिंक कर रहा है दोनों को, इसलिए इसे हम कहते हैं Linking Verb. तो Linking Verb क्या करती है एक्चुअली, ये सब्जेक्ट और Subject Complement को आपस में जोड़ती है, इन दोनों का रिलेशन बताती है। तो Subject Complement क्या होता है, सब्जेक्ट को डिस्क्राइब करता है, इसलिए होना बताने वाली वर्ब होती है, यही Linking Verb होती है, क्योंकि Linking Verb के दोनों तरफ जो शब्द होते हैं वो दोनों एक ही व्यक्ति होते हैं या एक ही वस्तु होती है। तो आगे बढ़ते हैं, डेफिनेशन। देखो Subject Complement किसे कहेंगे, तो subject complement is a noun, a pronoun और an adjective that comes after a linking verb to describe the subject. और Linking Verb किसे कहेंगे, a linking verb is a verb that links a subject with a subject complement coming after it. तो Linking Verb क्या करता है, इन दो शब्दों का आपस में लिंक बताता है, और Subject Complement Linking Verb के बाद आने वाला नाउन, प्रोनाउन या एडजेक्टिव होता है। आगे बढ़ते हैं, Linking Verbs कौन सी कौन सी होती हैं जरा जानते हैं। तो ये Linking Verbs जो सब्जेक्ट और Subject Complement में रिलेशन बताती है, दोनों को लिंक करती है। तो सबसे पहले देखिए बी, होना बताने वाली वर्ब, इसकी form is, am, are, was, were, been होती है, और बिकेम हो गया, गेट हो गया, grow, turn, go, keep, remain, stay, seem, appear, look, sound, smell, taste और फील। ये, ये सारी वर्ब्स आपके Linking Verbs हैं, और ये पहले जो पार्ट है इनको हम कहते हैं वर्ब ऑफ बिकमिंग, और दूसरा जो पार्ट है इसको हम कहते हैं वर्ब ऑफ सेंसेशन। तो वर्ब ऑफ बिकमिंग और वर्ब ऑफ सेंसेशन, ये वर्ब्स होती हैं सारी Linking Verbs.
तो सभी Linking Verbs के examples लेंगे हम। तो देखिए, All the soldiers are alert, are. They were Americans, were. He has become a businessman, become. His wife appears sad today, appears. You seem an actor in this photo, seem. She looks awkward in this dress, looks. The song sounds boring, sounds. Her hair smelled sweet, smelt. This medicine tastes bitter, taste. We are not feeling excited now, are or feeling, any feeling? His father got angry, got. Your son has grown healthy, grown. His face turned pale, turned. He has gone mad, gone. He often keeps quiet, keeps. I remained upset all day, remained. We should stay fit, stay. तो fit कौन? हम। तो stay Linking Verbs हैं, तो ये सारी Linking Verbs हैं। आगे बढ़ते हैं। तो कुछ पॉइंट्स ध्यान में रखने वाले, देखिए Object और Subject Complement के बारे में। सबसे पहला, Object होता है ये नाउन या प्रोनाउन होता है, और Subject Complement ये नाउन, प्रोनाउन और एडजेक्टिव भी होता है। और Object सब्जेक्ट दोनों अलग होते हैं, लेकिन Subject Complement और सब्जेक्ट दोनों सेम एक ही होते हैं। और Object हमेशा एक्शन वर्ब और पोजेशन वर्ब के बाद आता है, लेकिन Subject Complement हमेशा Linking Verb के बाद आता है। अब वही जो मैंने exercise आपको शुरू में दी थी, Object Subject Complement बताना, तो एक एक करके हम सभी को लेते हैं। सबसे पहला सेंटेंस देखिए, Two boys have been absent for three days. Absent, subject complement. The passenger was disturbed for not getting the front seat. Disturbed, subject complement. Disturbed कौन था? Passenger. He always keeps his gold chain in a safe. Chain, he दोनों अलग हैं, object. Everything appeared normal at first, but later things became odd. Subject complement. The police have been looking into the matter since last night. Matter police दोनों अलग हैं, object. The little boy and the dog have become friends now. Friends दोनों हैं, subject complement.
The detective smelled smoke all of a sudden. तो डिटेक्टिव स्मोक नहीं है, दोनों अलग हैं, तो smoke object. The children are getting bored with this chapter. तो बोर्ड, चिल्ड्रन दोनों एक ही हैं, subject complement. When you are out of the gym you feel rejuvenated, दोनों ही subject complement. Lallu remained calm in spite of being poked by his enemy. तो लल्लू काम रहा, काम कौन रहा? लल्लू, यानी उसको छेड़ने के बाद भी, subject complement. The girl's father was judging the boy with his suspicious eyes. तो बॉय और गर्ल्स फादर दोनों अलग हैं, तो बॉय यहाँ पर Object है। The boy who seemed the strongest was actually cowardly. तो स्ट्रॉन्गेस्ट कावर्डली दोनों Subject Complement है। The inspector turned the chair for interrogation. तो चेयर इंस्पेक्टर दोनों अलग हैं, तो चेयर यहाँ पर Object हो जाएगा। तो देखा Subject Complement और Object, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, ये हमने देखा। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं और आपके पास कोई क्वेश्चन या सजेशन हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उनके जवाब दूंगा। और इस वीडियो के description में मैं बाकी वीडियोस के लिंक्स डाल रहा हूं, जिन्होंने नहीं देखे वो देख सकते हैं। बाकी नए टॉपिक के साथ नई क्लास में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए हैव ए नाइस टाइम।